अलिगर मिर्श्री राम जन्व भूमी ट्रस्ट के अध्यक्षिय महनतनरिति गोपाल दास ने कहा कि 22 जन्बरी को आयोध्या में राम लला की प्रान प्रतिस्टा भविता से होगी नम निर्मिर्श्री राम मंदिर में तयारिया तेजी से चल रही है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी आयजन के मुख्य अतीति हुगे दस दिन तक आयजन चलेगा इसमें 5000 अतीतियों को आमंत्रित किया जा रहा है महंत नरित्ति गोपाल दास्रविवार को आयजन रोड स्थित गौड नगर में कारोपारी सतिश गौड के आवास पर मीडिया से बात कर रहे थे स्वास्त सहीना होने के कारण मैंत्र जाधा बात नहीं कर सके मंगलवार को वे दिल्ली में रामलीला मैदान में आयजित करेक्टर में भागेंगे यहां कई प्रमुक लोगों और भक्तों ने उनसे आशिरवाद हिया आप के वह अच्छा है हमारे घुरते बगवान नत्कोंपाल राज़ जी जो राम जान्म हम भूमी के प्रमुक अध्यक्त है वो अलीगर पदारे हैं और ये उनीका ही आवास है ये हम तो किराधार हैं सब ठागुर जी की गृपा है जो उन्होंने इसनी बड़ी गृपा की गृदे भगवान आए हमेशा आते रहते हैं अब पिछले तीन साल से नहीं आए तो आज आएं महाराज जी का कहना है कि 22 महूरत तो है 14 तरीका और 14 से कारगन जालू हो जाएंगे 22 तरीकों मोदी जी आ रहा है जिसमें 5,000 आदमी विशिष्ट अतिति बुलाए जा रहा है जो महाराज जी के द्वारा ही उनके काट जाएंगे सबके हमारे गृदे हैं मैं महाराज श्री से 33 से जुड़ा हूँ महाराज जी अक्सर जे वलीगर आते हैं तो यही पर उनका प्रवास होता है पिछले चार साल से असोस्त होने के कारण नहीं आ पाए थे तो आज उनकी कृपा हुई और आज आये हैं राम मंदे के बारे में चर्चर हुई है राम मंदे 22 जनवरी को योग सब्सक्राइब मंदिल के मोदी जी के आने में 5000 आद्मियों निमंत्रन पत्र जा रहे हैं जैसा महाराज जी ने बताया है मेरे लिए महाराज जी आके ने कहा है अब में उनकी आग्या वो नहीं ठुप रहा सकता योग्यों को मेरे गृदे भगवान है पाकी सब महाराज जी किरपाहे महराज जी दो दिन यहाँ पर है आज और कल महराज जी पर्सों यह से प्रस्तान करें गेक दिल्फी में में सभा है उसमें जाएंगे जैसे महराज जी प्दार्थी जी अर्प दार जीब झाल झाल झाल